संगत न करी, पण एने संगत करी विद्याना उपासको अने शब्द शिल्पियों नी एनो परिणाम इंदुलाल गांदी जे जो यो डोलराय मा करजेवा पंडित, प्रकाहंड पंडित, मोटा सिक्षन सास्त्री गणाय करांची मा, जोबन पुत्रा, भाहिका का आप जानेने जोएला, कर्शन दास, लुहार, एमने मानेला, तो एमने मले, एमनी साथे वातो करे, एमनी पाननी दुकान, ए आवा बजा साहित्य कारो नू मिलन हती डोलराय मा कर्थी मांडिने, आप जा शिक्षन सास्त्रियो, केलवनी कारो, विद्या पुरुषो, एमनी पासे ब्यस्ता अने इंदुलाल गांधी एमनु स्यवन केर्यू, एमनी इंटराट से रात्री स्कूल मां भणे, विद्या पुरुषी, अपार विद्या पुरुषी, जो अपार विद्या पुरुषी न होत, तो ए समये, ए आविरीते विद्या प्राप्ति मांटे क्रियाशल न बेना होत काम करे एना प्रुप जोयरापे परची नवरचना एनी साथे जोडायू जहे मल परमार निरंजन वर्मा इंदुलाल गांधी एमने काम करे लूँ शाहितिक पत्रकारत्वना एमने जे सामई को शरू के रहा निभायवा पोता नी बची यली पुंजियो एमा नाखी अने साहित्यनू पड जाकतू राइख्यू पार्की छतिना जाकतल होईचे समाजमा पन गुल्ला ममत शेक थी मांडी ने भवानिशंकर थी मांडी ने सुर्यस दलाल आब जा कवियो नी हरिंद्र दवे नी पेली कविता कोई छापनारो होई तो इंदुलाल गांधी है ता आब जा जाने कवि बनावनारा कवि पद अपावनारा आ कवि हता पोटे नेपत्य मा रहा है एमनी कविता पहला पाने न छापे पने सुंद्रम नी उमाशंकर नी स्रीधराणी नी ए जमाना मां सुंदर जी बेटा आई आ त्रिशीना जे महत्वना कवियो एनी हरोड मां इंदुला गांधी पण आपने त्या आवाब जा पायाना पत्थरो कवितानु पड जात्तु राखनारा पत्थरो कविताना प्रवाहने विहतो राखनारा पत्थरो येने आपने भुली जीए छे नेनी उपर इमारत चणी दिये छे पण येमनु अतिथी नामनु सामयीक कोलक साथे एमने शरू करेलू कवीता रतिलाल भायने ए बदा एना ए एमनी साथे काम करता हता सिंधु समाचार मात्यां काम करता हता अहिया नुतन सवराश कच्छ मित्र नो रजज जहन त्यंक ए समय मा एडिट करवानू एमने क्यवा मावे फुल छाबनो सुवर्ण जहन त्यंक संपादन एमने सवपाई तो मैं कल्प ना करो आवा प्रतिश्थित देईनी को एनी रजज जहनती के सुवर्ण जहनती नी उजवनी करे त्यारे एना समुरुती संपादन ग्रण्थ नू काम कोने सवपू तो ये समय मां काई ओचा साहित्यकारो नो ता पन एना जिवी साहित्यक सूजवाला पत्रकारो साहित्यकारो लगबग ओचा हाता मडिया हाता, मेगानी हाता, गणा हाता हरिंद्र दबे हाता, बदा उगता हाता पन एक वरिष्ठ साहित्यक पत्रकार तरीके अने शुष्मा, गजर, पीनाक, पाणी एवा वेद्या नाम ती कविताओ लखे कवितानों अंक तो 42 पानानों पूरोज करवो जोईए कविताओ ओछी मली होई, सारी ओछी मली होई एटले एक कविताओ उप्रांज पाना घटे तो पोते तक्खलूस धारन करेला एटले तक्खलूस पन बोचाना शी एटले बदा तक्खलूस है ना ये बदू में ज्यारे काम केरू त्यार मने खबर पड़ी किटला बदा पुछू त्यारे जीवता हता बीमार हता पना में पुछू अटले हमने ओगणी सो त्यासी मा विश्णु भाय लेंग लाइबरेरी ने हम थयू अमे विनुभाय दोशी विजभाय रूपाणिया बदा वसंभाय खोखाणि ये वक्त में लोको लेंग लाइबरेरी ना मंडल मा हता राही बदा आवे अमारी मीटिंग मा आए पन सब्भी हता अमने हम थयू के आग आमनो मोटा गजानो कवी इंदुलाल गान देजे आकाश्वाणी मा इनी कवीता हो गवाय छे पोते आकाश्वाणी मा काम करेलू पोते छापा मा काम करेलू नुतन सवराश आ बद्धा छे पन लाइब्रेरी नी फरच्छे ग्रन्था लई नी फरच्छे के नगरमा वस्ता कवी ने समुचीत रिते सनमानित करी ने प्रजासमक्ष मुकवा जोई अने हुँ तो त्यार बहु यंग एकदम हजी एमे थे इन अध्यापक थाये लो ये वक्ते अर्विन भाय मनियार नो ग्रन्थ एडिट करे लो विष्णु भाय बाजपे उध्गाटन करवा आवेला अटला में बदा लोको लेंग लाइब्रेरी अर्विन भाय आता आमारी साथे कमिटी में अर्विन भाय कही हुए अन्मु सनमान था उजी अर्विन भाय मनियारे पछे मनु सनमान केरू पर कमिटी में वो निरले लेवानों के मात्र सनमान नहीं धनराशी थी के शाल थी के बरोबर छे पण एनी कवीता होनो एक संचेपन प्रकाशित करवो जोई उचित निते एने मुलवा जोई इने मा नक्की थे हो के आ काम बलुवन भाय ने सौपो वो ये वक्ते इवान वाथे थोड़ो कड़क विवेचक गणातो तो बदा मित्रने मा तो का इन्दुलाल गांधी नी धोलाय करने आक्षे बदा दिग्जो बानुवायन उपेंद्रवायन बदा आता कमिटी मा के ना बलुवन भाय ने क्योगी पन उज्यार ये कवीतामा प्रवेश्यो अशोका बेन अमारा विद्यार थीन बदा जाने इन्दुलाल गांधी ना प्रदान थी कोई अपरी चित नहीं बासकर भाय वोरा राजी थेलान ए समय ना इतला बदा मानसों ने आनन थेलो आकाश्वाणी वसुबेन नो खास पत्र आये हो के वा ए मागू छू क्या वा लब्द प्रतिष्ट कवी जे नगर मा वस्ताहता ए महा नगर ना ग्रंथा ले ए मनु सन्मान केरो राज्य सरकारे करेला सन्मान तो कदाज भूलाई जवाए राज्य सरकारे करेला सन्मान ने कोग पाछोई आपे पड़ा ग्रंथा ले द्वारा कोई नु सन्मान थयू हो तो वा एक मात्र कवी छे इंदुलाल गांदी जैने ग्रंथा ले सन्मानित किरा तो आभी रिते कराची मा रहता हता ने त्यां आबधा साथे सत्संग आबधानु मिलन एमां थिये हिंदुस्तान ना भागला पेड़ा आपड़े जानिये छिए ए दुर्निवार दारोन स्थिती तमारा घर तमारी संपत्ती पुन्जी वासन कुशन बदु मुकी नावू पड़े अकिंचन बनीने बेरे कपड़े एक कवी त्यां थी निश्काशित थाए छे अने सवराश्मा मूल नाखे छे श्रीध्राणी ये लखो पिडिवतू उखडेला आमबा नव उगे घरे उगेला आभे पुगे तो ये समयना घरे उगेला तो आम आभे पुगे गेला उमाशंकर, सुन्दरम, सुन्दरजी बेटाई, श्रीध्राणी आब देनो जमानों अने इमना गणा काविय संगरो पन प्रकाशित थेला ए जमाना मा फुलचा आपने बजा मा येना विवेचन पन सरस्तेला, इन्दुलल गांधी इना गीतों ने कारणे, इना भजनों ने कारणे, अने इनी गजलों ने कारणे पन एटला बजा प्रक्यात हता, लोकप्री हता, के ए समयना प्रतिशित कवियो नेम थतु हतु, के अमारा कावियो करता इंदुलर गांधी ना कावियो रेडियो उपर वदु गवाये छे। कारण के ये रेडियो माँ छे। आकाश्वाणी मां स्क्रिप्ट रैटर तरीके शरू करेली कामगिरी अने छे प्रोडूसर सुधी पहुचेला। ए जमानामा तो मेरिट्स कोई ओखान, कोई गोडभादर न होवा छता, पोता नी मेरिट्स थी एने जे स्क्रिप्ट लखी छे। ये बदी स्क्रिप्ट मना आजे वाची है त्यार ख्याल आवे के नी कलपकता समुचीत पदावली। विष्णु भाय कैयो तेम शब्दनु संयोजन, अलंकारो, उत्प्रेक्षा, रोशनी, रोशनी। तमें जूओ, स्लेश केरो, वालमी की सिता विश्याने कावियजे लेख्यू, अनुष्टू मिश्रोब जाती शिक्रणी माँ। सिता अनि त्याग करीदिधो चेने, जंगल मा एक किनारे, नदीने किनारे उरुख्षणीचे छे, पुछू, अने सिता ये, जवाबाय पो, ना शाप शो एने, उह क्या, हूँ एनी भार्याछू, अनेे प्रजानी पीडा ने पंड़नी पीडा मानी ने तमें जो पनु आवर्तं प्रजानी पीडा ने पंड़नी पीडा आप पंड़नी शब्द विश्णुभाय के से मकाठिया वाड़ी Chinese क्यों से क्यामें है ऐन्हां शंकरें यह संस्म्णों लो लेंगा छे एमा सब्सक्राइब से मुसाफरी एक हैता यह तादा उभाता हो। यह कि Dolan comments फान खिर मोले। तौ मेरी पास। नियू उमाशंकरे एम कि दू के हुँ नहीं पी जाओ, हुँ नहीं पीओ अरे बापा पीओ ने आतो पंचनो प्यालो छे अने उमाशंकर उभाध है गया पंचनो प्यालो छे पर पछी पुछू के बापा आद दात तमारा छे के चोक्ठू छे ना पंचनो छे उमाशंकर के पंचनो जेणा जीवने जेवो पैलवारू को अड के मानो हात एम छेते हुँ जाड ने अडवी बंक्ति मने याद आवी गे ये वक्ते रमेश पारेख नी जाड वीशे नी वाद करता करता क्या उमाशंकर नी जे उच्चाई छे आचे उच्चाई अनी पंड ना जेणा जीवने जेवो पैलवारू को अड के मानो हात पोताना प्रथम संतानने येनी माता प्रथम स्पर्ष के विरी त्यापते ये शे आकी कल्पना अनी पंड ना शब्द तो अहियां इंदू लाल गांधी ये शब्द यो जोई से प्रजा नी पीडा ने पंड नी पीडा मने त्याद गी छे अने वाल में की गुश्य त्याँ छे एटले त्या वर्णन करता लेगू छे रोश्णी रोश्णी आँखमा तग तगी रोश्भराणो रोश्णी आटले तेज आँखमा लाल आँखत गया के वू छे तो येवू पंड जे वर्णन नी येनी जे उचाई छे पात्र ने गरीमा पुर्णरी ते प्रक्टाववानी येमनी जे काला छे येमनी कृतियों मा जवाब मड़े छे येनू जीवन आकाश्मानी साथे जोडाया येमा थे निवरुद्थया अटलू मुटू काम केरू अटला सामयी को चलायवा क्यारे ए आश्रित पत्यकार नोता बेन्या कोई नू लखी देवावाडा आजे जेम गोश्ट राइटर छे येवा कोई ना गोश्ट राइटर नोता बेन्याए पाईशा नोता छता है अमरुद्गायल केता था जेहन पलाण पन केता था येना बता समकाली नो के इंदू भाई नी पासे पान खवरावी ने कवीता सुधरावी देवावारा में जोया छे पन इंदू भाई पान नो खाए कहल के में जेहन पलाण के तू के पान नो आगरा करेशा ना ये पछी खीसा मती कवीता काड़ी ना पेका सुधरी दियो साइब आत्याग छेने ए बुद्धना महा भी निस्क्रम करता पन मोटो प्याग छे एने पोता नी विद्या ने वेची नहीं अकिंचन होआ छता ए जमना मा रेरी शकाड मनोर्शनी जी जाड़े जाने पनी चाहती के गायल साइब जराए इंदूलाल गांधी ने नाए आज ए खुमारी आज ए खमीर छे ए गांधी युग नी कविता नू पेल्लू लक्षाण इंदूलाल गांधी मा रुवाडे रुवाडे देखाईजे आ गांधी युग ना कवी गांधी युग मा होआ छता प्रहलात पारेख मा जे देखाणू ए उमाशंकर इंदूलाल गांधी मां न जोईशे क्या हमना जेनी वाद करी सिंधुने किनारे नी कवीता वांचोत में फेरो तारी साथे वन विजनना आहा शुब वाद करी जे विजन वन एकान राणमा रेतालमा सिंधुनी किनारा नी पगदंडी नी यात्रानू प्योर पोईटरी मां जे जोवामले वर्णन त्यां छे एमा नाद छे एमा लई छे अन्य क्यां आपड़े जेने संदेश कईये छिए समाज बोध कईये छिए एवो कोई बोध न थी नहिरू प्रकृति काविया नहिरा प्रणै कावियो प्रलात पारेक मां जोवामलतो एशुद्ध कवितानो प्रकृति कवितानो बहु मोटू वहलू जने कईये जरू कईये नानकडू एँ इंदुलाल गांधी मां जोवामले छे ये संब्ये में जे पुष्तक प्रकाशित किरियो मां बोव विगते 22-23 पाना नी प्रस्तानो लखेली सुरेश दलाल ने अरिंद्र भाई उद्गाटन करवावेला कि मने आनन दे वातनो छे के नवदित कवी ने आ कविता वस परशी चे न मैं एमां छेले लखेलू अधुनिक विवेचन पद्धती अने आधिनिक साहित्य थी पोशाएली मारी रूची ने पन इंद्धुल अल गांधी नी कविता स्परशी गई कारण के एमां नित्य युवा, सनातन अने शाश्वतेवा साहितिक सत्व पड़ेला जे। कवित ने एनी कविता ने कारण नो काट लाई जो न थी। आजे पन एक कविता आपन ने स्परशी जाए छे। कोई पन रूची ना भावक होई एने गमे छे। एनी पाछर नू कारण एछे। कि एमा गांधी युगमा होवा छता, गांधी प्रभाव थी। उफरा जईने, डेवियट थैने, शुद्ध कवितानू एने सींचन केरू छे। शुद्ध कवितानू मार्जन केरू छे। अने एटले ये कविताओ आजे पन आपन एटली प्रस्तुत लागे छे। येमना जिवन विशे कहनू बदू कई शक्किये। पन येमने जे रचनाव रची छे। येमा सवती बदू महत्वन येमनी गीत रचनाव छे। येमने बहुँ साची रिते करी। दस काविया, अग्यार काविया संगरू अने एटली ज कविताओ पाची ओ प्रकाशित। कंदर पा आमने बदू बतावे डाइरियों बदू त्यार आपड़े जुए त्यार ख्याल आवे के आटलू निरलेप कई रिते रचनाव काई। तमारी पासे चार जार कविताओ हो होई अने तमे एमा थी चालीस अज कविताओ संगरू करू आती थिय। ये केटला एनी द शिरिश भाई ने के सुरेश भाई जे नोतू छपाईू प्रकाशित नोतू करू ये बदू तमारे ग्रंतस्त करवानी जरूर नोती सुरेश भाई समग्रमा कांके सुरेश भाई एटला माटे नोतू छाइपू नोतू पुस्तक करू के एने ए समये लोको समक्ष मुक्वा जीओ नहीं लाग्यू होई ए रियाज्द नो भागश पण आवस्तु करवानी जरूर नोती पण यह मने करी एटले मुद्धो एछे ओधव जी मने कहो एटलू केम मुरारी मथूरा छोडी नथी आवता गोकुलमा तुम आखी पदा वली जो केम मुरारी मथूरा छोडी नथी आवता गोकुलमा ओधव जी मने कहो एटलू बस आटलूज क्यों बने विजों बार काई जाणू नथी पड़ पचीजे किया छे भाग्य महीशू हशे निरंतर बढ़वानू विरहा नलमा ओधव जी मने कहो एटलू मुरारी मथूरा छोडी केम आवता नथी गोकुलमा आप्रश्ना जी राज्य सत्ता साथे संगत मा आवेली व्यक्ती पचीशनेहनी सत्ता ने बुली जाईजे इंदुलाल गांधिये केटली वेहली लागणी नी एक पराकोटी नी ख्षन में एनी कवितामा गुंथिली दीजे ओ दव जी मने कहो एटलू मुरा ने छोडीने आव माधव गोकुलमा पाछा केम नथी आवता आ राज्य सत्ता नो जिस्वात छे सुवर्न भाजोट उपर बेठीने रजतना पात्रमा जियां भोजन करे छे यह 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 खावा काई आवे आ प्रश्ण जेवा कृष्ण ने केंद्रमा राखी ने राज्या श्रित क्यारे न थवू कालन के पची स्निया श्रित थाई शकातू न थी केवी मुटी संवेद्नानी ख्षण ने एमने एनी रेचनामा मुकिली दी मेतमने किदू प्योर पोयेटरी शुद्ध कविता एटले हमा एणे विजली नू आलेखन के रिए अवे विजली तो आपने जानिये छी है पड़ एने जे कल्पनोनी शेर रची छे एतो चमकी चम की ने चाली जाय ने लपाय एवी दीठी ती अणजंपी विजली अणजंपी विजली ने अणजंपी कईने एनामा सजीवार ओपन अलंकारे नमकली एटो जबकी जबकी ने छती थाय ने छुपाय तमें जूद शब्द चयन्नू माधुर्य इंदुलाल गांधी नी कवित आनू एक विशिष्ट सत्व जबकी जबकी ने छती थाए ने छुपाए तुमारे पैना वाग में एक पीक्चर मुकी दिये छे ने पछी किये छे इवी दीठी ती अन्जम पीवी जड़ी पवशरस चे केवी जुवानी छे सरस अ सिंधुनदीनी वादचे सिंधुनदीनी युवा अवस्था ने एक चे केवी जुवानी छे सरस चांदनी घोटी कर्यूतु अंग जाने एक रस पर पछे क्या छे जे जोई संतो शाय आखो अने उरनी तरस केवी जुवानी छेसरस आखो चितर जुवानी चांद नी घुटी करूतू अंग जाने एक रास येनो जे धवल प्रवाह येनी श्वेत फैनील तरस मस्ते आकरूती युवानी नो वेग इस सिंधुना वरनन मा नर्यू सिंधुनु वरनन नदीत अमारी समक्साम खडी थाय चे उपसे चे येम ना गीतो मारा स्वप्न नगर नी शेरी मा एक राधा रम्वा आवीती ना गीत हतु नोती बंसी तो एक घरगर भमवा आवीती मारा स्वप्न नगर नी शेरी मा एक राधा रम्वा आवीती राधा विशे नी आवी निर्मम भावती वात मा तरिंदुलाल गांधिय करी चे राधा ना भावने विरहने एने जे रिते एकरस बनी ने गुटी ने आलेखन के चे ए मारी दुरुष्टी ये येमनी बहु महत्वनी सिद्धी छे येमने लामबा कथा का वियो बहु लेक्या तमसा ने तीरे में वाद करी तेम ए सिता नी त्यजायेली स्थिती छे येनू आलेखन छे आपने सव जानिये छिए पण अहिया इंदुलाल गांधी नुद दर्शन ये भारतिय परंपराना संदर्व मां पति व्रतास्त्री शू जंक्खे छे पति परत्वे नो अहो भाव पति परत्वे नो आदर भाव अने पति ये जेके किरिव होशे ये समूची धशे ये भाव ये माथी प्रक्टे छे हमना स्वनेटो बहुत विशिष्ट अचे उष्णस ना स्वनेट ने आपने खुब वखाइना अचे पने इंदुलाल गांधी ना स्वनेट नो जी जोई ये अटलो अभ्यास कोई है किरिव होशे ये उत्तुम स्वनेटो उष्णस अने जैन पाठा कहता अमारे तियारे मिया संग्रहम ने आपेलो मने क्या ध्यानमात नोति भमो तारी साथे विज विजन वन रेताल धरणी व प्रेमो तारी साथे विजन वन रेताल परे ने आ घेरी अटवी तणी मानी सरभरा अरन योने खुंध्या कमल दल चुम्या गणी गणी रुचावो शास्त्रो नी स्रवन करी तारे तटे आई सिंधू विशे नी अने भादर विशे नी विश्णु भाय कहिऊ तेम गणी रतनाओ छे आपने त्या नदी कावियो नी एटली बधी आपने जी ग्रंथस्त पन केरा न थी पणे इमा एने जे विगोतों मुकी छे गणी मने महत्वनी लागी छे एक सोनेट मा तो विश्णु भाय कहिऊ तेम ये वक्ते आधुनिक नो पवन सरू थे ग्योतों सितेर साथी पछी नी कवी जा थे चपन थे लखे छे विश्णु भाय ये जवाज हुँ छे लखो बस लख्या करो समझ मा न आवे छतां ये जे कटास के रोचे लखो बस लख्या करो समझ मा न आवे छतां न कोई समझे भले समझवानी चिन्ताविना चमत कृति भरी नवी शब्द योजना शैली मा न अर्थे न अर्थ निकले छता कनक दो रशिपंतिवो सुरंगी ललिता पदी नवशोबने आंजती मुको बस मुक्या करो कवी वरो नवयूग ना सुर्वेश जोशी थी मांडी ने गुला मुमत शेक थी मांडी ने ए समयना राधेश्याम शर्मान आ बदाये आधुनिक कवियों ने एने जे चाबखा मैरा छे उमाशंकर ने आधी तो एनी साथे जगडा थाता ता रेमार्ष ने बदाना पन आमने एमनी सामे करेला कटाक्ष ने कोई नव कविये प्रतिकार केरो ना थी आ एमनु व्यक्तित हो तो ए गुलाम ममत्ष नी कविता चापे इखारा ए सूरेश जोशी साथे तो कराची ना संबन देना त्यारे विद्यार्ती हो ता सूरेश जोशी डोलर आए माकर ने बदा ऐ भाई काका ने बदा साथे ना बहु जुना संबन दो पण सुरेश जोशी ने एक कविता छापे पण ये पाछा कटाक्स मा लखे पण खरा मुको मुक्या करो येम करी ने जे एने काल ना प्रवाह मा अबदू वही जोशी है सहीत्यनू शाश्वत मुल्य प्रमाण नारो कवी मुंगो नर इशके सनातन सत्वोनी जालमनी माटे जज्यूमा एकलुद नहीं येने कडक क्रिते आलोचना करी अने प्रतिकार करो ए मोटा गजाना कभी हता एकलुद नहीं मारी दूश्टी ये तो ए मेजर पोयेट बनवा माटे जनिमा हता अटली विदी कवीता हो लगी समगर कवीता उमा शंकर नुझो ये चिये पणि इन्दुला गांधी ने जो समगर कवीता एकत्र करिये तो बे समगर कवीता जेटला सकल कवीता स्नेहरश्मी साथे ना पड़े ना संपर को हता था ए अटली विदी येनी कवीता हो एमने तमसाने तीरे मां जे छले भालमिकी ने जे कहिऊ छे, समाद ने जे कहिऊ छे, कहेशो अनुष्टूप मां, कहेशो मां एमने कहिए मां शब्दो थी शाप जो, एने शाप नो अगता, कहेशो मां कहिए एमने मां शब्दो थी शाप जो, एमनी किर्टी नी रेखा, अखन डितज राख जो, प्रजानी वेदना जेने पंपाली पंडनी करी, एवा भरता, ठकी हुँ भार्या, सवभाग्य उजडी। सितानी आजे अहो भावना छे, एमने मुकी ने पोतानी प्रतिष्ठित संकल्पनाने सिताना मुखे जाने के रजू करी छे, एमने गजलो पन रची छे, मने किटली गजलो ना शेर तो, पवननी पांख मा एकाद पीछू मोर नू देखी, मने श्री कुष्ण केरो मोर मुकुट याद आवे छे, यहनी जे कल्पना करी छे, तमें पिर्शो हतो कंसार मारी थाली मा, यह कंसार ने आसुथी हुँ चोड़ी रहो छे, आज ये पीडा छे, अपार सम्रुद्धी वच्चे, येकाकी पणानी जे पीडा छे, दूर निवार वेदनशील अवस्थिती छे, ये पनेमनी कविता माथी बहुँ नजाकत रिते प्रक्टी छे, मुखर बिना वगर पीडा ने अभिव्यक्त करवी, ये बहु, सम्रुद्धन शिल कवीच, सयम जालवी ने करी शके, ये वा घणा कार्यों येमने, पोतानी कविता माँ मुख्या होई, ये वुँ अनेक जग्या ये मने देखाई हुँचे, गणी बदी आम तो कवीता विशे वाद करवानी होई, येमने कल पन शेर्ग जे गूथी, आंधिलिमानो कागल तो बेन गायों ने, ये, बो मुटी दिर्क कवीता छे, मेंदी रंगलांग्यों लोग्गीतनो मुख्यो लईने, सुरेश दलाला तो पची प्रयोग के रहा, पदध्वनी माने विजा मा, एकदम प्रचलीत लोग्गीतनो मुख्यो लईने, पची जे एने आगल लगायों, तो एक गीत एटलो बदू, रेडियो माने बदे गवायों, पेलू लोग्गीत भुलाये ग्यून, आ लोग्गीत स्थापित थेके, रेडियो स्टेशन मां हता, एकली जानता हता, के लई अने नाद गीतना जिवातु भुततत्व छे, पण लई अने नाद मां जो कवी खेचाई जाए, तो पची कवीता त्यां थी, विदाई लिये छे, अने लई अने नाद ज तमने संपलाये छे, कानन केने, चारनी सहित्य अपने समय रजूततु मेमू गटवीन बदा, कहु मासम काते, तिय मदमाते, आम करें, अने सांपलता हता, अने अन्दर तमें एकला खेचाई जाऊचो, के तमने कवीता नो जो अर्थ छे, एमा तमें पहुंचिक शक्ता नाथी, केरा ही जाऊचो इंदुलाल गांधिये, पोतानी कवीता ने सहिम थी जालवीने, लए अने नाथ तियेवू मार्जन करायू, के शब्दो चक्चकीत, उजला दुद जेवा थेईने, आजे पन जीवे छे, इंदुलाल गांधिये, काठिया वाडिक शब्दो जे, हतो हनो लोब छे, हुने मी एक वार मथूरा मा ज्याता, जो गया हता नो ज्याता, तो आजे सवराष्ट्री बोली ना शब्द प्रयोगों ने, एने एविरिते प्रयोज्या, के एना माटे करशंदास माने के एम कईू, के बोलाता शब्द नो कवी, वो मोटी उक्ती छे, तमारा वाचित ना शब्दो ने, गीत मा ढालवा, अने एने लईती लत्बत्था करवा, ए इंदुलाल गांधी सिवाई, बो ओछा कवियोग के रूँचे, मकरन दवे मा एक गुंजायश देखाएचे, मेगानी मा एक गुंजायश देखाएचे, एक गुंजायश नो अनुरणन, एनुरण को पैल वार को तमने, इंदुलाल गांधी मा सांपलवा मालेचे, आवा, आपड़ा समय ना, एक मोटा गजाना कवी, मारजिन मा हता, हांसिया मा हता, यहने मूल प्रवाह साथे, जोड़वानू ए समया में काम करेलू, अने आनन तो ए वात नो छे, के पच्छी ये पुस्तक अभ्यास क मा मुकाई हूँ, इंदुलाल गांजी नू छ्यासी मा निधन थयू, बदानेम थयू, क्या मोटो कवी, आवो कवी, रजनी कुमार पंडियान, बदा है खुब लखेलो ए समय, अभ्यास करम मा ये पुस्तक मुकाई हूँ, अने एने कारणे रेडियो मा एनी कैसेट्स, एना सेमी नारो, एटला बदा त्रण वर सुधी थया, क्या खा सवराष्ट मा इंदुलाल गांधी छवाए गिया, इंदुलाल गांधी पुनर जिवित थया, येना शब्दो द्वारा कवी आजे पन जिवे छे, अने एटले मने अहिया आपड़ू मलवू, अका दमी द्वारा योजा एलो, मनिश्वाए, आटला बदा लोकोने निमंत्री ने, आजे उपक्रम योजो छे, ये मने कार्यक्रम नथी लागतो, पण आपना समयी नी सांस्कृतिक घटना छे, आवी सांस्कृतिक घटना ना साक्षी बनवानू बिनू, अने इंदुलाल गांधी ना परिव इल्या ह्गता, मने गमता मारजिन मा रह्यला, आश्यामा रहीला कवीने, में मूल-प्रवहांनी अंदर बेलवा माटे थोड़ुकपन अप्समारी नजर मां रही गेला लोको जाएगा लोक साहीतिय चारणी साहीतिय संत साहीतिय हांस्या मां जयतु क्या अपने एंट्री ने ? आटले भुति हुश कांसी सeंत साहीत दो कोई ने एंट्री ने ? इतले आपने अकादमी आखो आ संत सहीतियों नो कोश करो पड़े विस्तिति इवा घणा बदा चारण कवियोंने पण कोश्मा समाविश्ण के रहा हमें जैमल परमारे खुब विनंदी करी जैंत भै कोठारी में के आपला बदा मुश्लिम धर्मान तरिजे मुश्लिम प्रजा खोजा इंदुला गांदी रहता ता त्यां बदा आकी खोजा शिरीयति ने तिां जमात खानू के मस्चिद नो के तो आ जमात खाना मा जे गिनान गवाई चे वहरा नी जे नसी हतो चे उँँ राही पासे शिक्तो तो अर भी इने शेख्षादिकली सहःबनी नसी तो कसी दाओ आ मुम्ना पटेल माती धर्मान तिर देया चे ब्राह्मन माती वहरा थया लुहाना माथी खोजा थया क्षत्री माथी मोले सलाम थया बारोट माथी मीर थया अने भरवाड माथी मतवा थया आ मतवा, मीर, मुमना, मोले सलाम, खोजा एको इरान्थिया मेला मुस्लिम नथी एतो आ माटीना संतान छे हिंदु प्रजा माथी धर्मान तरित थेली प्रजानु साहित्य पान आपड़ा संस्कारों नी दबक्ति नाड़ छे इटले शादी कली साहिब कहता होई सजाओ छो आज जिसमने जरने जेवर्थी जरा विचारतों करो यहनी खस्ता हालत पर कबर्नी गोर मां अंधार मां यहने कीडा खाशे नरम तड़ाई कहां अने कहां तमे यारो कबर्नी गोर मां शूशो एक करवट पर शादी कली साहिबे लेख्यों छे आब दी कविता यह भारती यह संस्कृती नों धबकार छे सरसेनी एक कविता आतियर यहादेमा एक शब्द छे जे अकबरली जस्तनवाला ने बदा इंदुलाल गांधी ने वक्त बोलता था एक अली छे मस्चिद मारें बदाने बनावे चोकराव में अन्ने जव नी खेती करेज अन्नी जव पछी बदा पक्षियों नाकी जव थोड़ाक जव नो खांडीन इनो लोट खाए और निया मस्चिद मारें बेफ खकीर आई वाए वाइ शांज पड़ी के बपोर थेक चालो जव भणाक ना वू तो आई जव मुझ हुझ है पेला फकीर गया जव माई त्या तो सेव ने बुंदीन शरस बदु जव नो मल्यो इक्लि एनेम थिऊ फकीर होने के आ नथी आई वा तो आ अली छे आयां बहुत खाता हाशे सारू के आपड़ा करता है सारू होशे सांजे इपाचू कीदू पछी बाजू अवां कोक ने कीदू का अली के माई आउता नथी जम्मा क्या यहना छोक्राव जापन ने जमाड़े शे इत्यां रिये छ ने किये अन्येमा तालू हतु एटले पेला एक कुई छू धरी पिटारी ये पर तालू धरता था चोर्थी आटलू डरता था तमे या चोर्थी आटलू बुदू डरो छो का ने तालू मारो छो शैबी वली जवाब आपे छे गरना छोक्रा अहिया आवी गीने खांड मिला जडू छू तालू एक खाती के वली ने लुखू भावे छे मारे तो लुखो जवनो लोट खावो छे पन दलेली खान गी एमा छोकराव भब्रावी जाई छे जडू छू तालू एक खाती के वली ने लुखू भावे छे आजे सैयम चे आजे सादगी छे इंदुलाल गां सुझ पुर्वक ना विनियोग ने कारणे मात्र अर्थ पुर्ण न थी ए रदेश्पर्षी पन बनी जे। एकज बात करवानी छे बड़न भाय पोता ना विद्वद वक्त व्यमा जे आशा व्यक्त करी के बई इंदुलाल गांधी समग्र हो आजुए साहित्यका दमिया कामकर्ष मेंदी तेवावी मालवेन एनो रंग गयो गुजरात रे मेंदी रंग लाग्यो रे मेंदी तेवावी मालवेन एनो रंग गयो गुजरात रे मेंदी रंग लाग्यो नानो देरीरो लाड़को भाभी रंगो तमारा हात रे मेंदी रंग लाग्यो रे वाटी घूटी ने भर्यो वाटको भाभी रंगो तमारा हात रे मेंदी रंग लाग्यो रे आंगली यो रंगी ने रंगी हतेली रंगी बेची मने रूँए घेली रेंदी रंग लाग्यो रे मेंदी तेवावी मालवेन एनो रंग गयो गुजरात रे मेंदी रंग लाग्यो रे हाथ रंगी ने वीरा शूरे करू एनो जोनारो परदेश रे मेंदी रंग लाग्यो रे मेंदी तेवावी मालवे एनो रंग गयो गुजरात रे मेंदी रंग लाग्यो रे मेंदी तेवावी मालवे एनो रंग गयो गुजरात रे मेंदी रंग लाग्यो म्यूजिक मेंदी रंग लाग्यो अबार अध्यक श्री विष्णुवे पंडे साहब श्री बढवन बे जानी साहब अन्ने नमरता बेंशोधन आप सवनो अबार आजना प्रसंगे इन्दुलाल गाधी ना पुत्र कंदर्भबै गाधी एनने अमनो परिवार उपस्थी छे तो हुँ कंदर्भबै गाधी ने विननती करू के आ प्रसंग आपनो छे आयो जन मात्र गुजराच साहित्य अकादमी अने होम कोम्यूनिकेशन नो छे आपने अपना पितानी स्मृती मा कही पन व्यक्त थावानो पूर्ती मोकलास छे तो आप आओ अने केक अशोका बेन आओ नहीं हर क्या बेन माननिय साहित्य अकादमी ना अध्यक्ष श्री विष्णू भाई आदरने श्री बड़न भाई श्री नम्रता बेन उपस्थीत सज्जनों विद्वानों अने वडिलो मनोज खंडेरियानों शेर यादावेशे क्षणों ने तोड़वा बेशूं तो वर्षो ना वर्षो लागे अत्यारे आजे क्षणों आमे मानी अमारा जीवन उएक अमुले भाथू बनी गयो आ प्रसंद क्यारे आमे भूली सक्षूने एतलो चिरंजीव बनी गयो टीवी माँ जीपी टीएल माँ महशोत मजा आउशे कार्यकर मावेशे एमाँ श्री आदवने बड़न भाईने में मूला काच सामडेली हमनाज एमनाईने हमनाज कहेलू कि जे इंदुलाल गांधियाने श्रीदराणी जेवा कव्यों हांसिया माँ धके लए गयाशे मामारे काम करूश अने आद कभी करीब बतावू आदला टूंक समय माँ एतला माटे साहीतियका गमी और मनीश भाई ओम कम्यूनिकेशन नो अमी खुब-खुब अभार मानिये शिये गर्वन उभविये शिये अने अमारी प्रसंत अव्यक्त करिये शिये हमना जे स्मरणों जीवित करिया बदाए अने कवी नी अनुपस्थेदीने भूलावी दीदी अमारी वच्चे लावी ने मुकी दीदा एले आप्रसंग में केवी ते बुले सक्षूं आतली कवी ना विदाए पची आतला वर्से अने 107 वर्से पची आ युगमा आ कवी ने संभारवा अने आप सोवे आतलो टाइम आयपो आतलो बदू काम केरू ये इंदूरान गांधी नो परिवा सदा ये नो रोणी रहेशे ये का स्मरणों नो पारस पर्शम ना पी दिदो तमे अने आम ये कदी विश्री स्रक्षन नहीं बाकि जे इना इनी बदी बात थाई इमना जीवन नी चर्टनी पड़नी तो अमे शाक्षी होये ज पड़ इमना जे सद्गुणों, स्वमान, खुमारी, खेल लिली, सर दईता, नम्रता ये तो अमे क्यारे बुलवाना न थी अने थोड़ गण अमारा जीवन मां उपतारों नो प्रेत्न में करी रहाई आछी इमने पोतेर लखेलू छे, हे अल्प आयूश्य, अपूर्वा गीत थाई, संसार ने गुन्जन थी भरी जा पड़ इमने जे गीत गाया, गुन्जन ने आयूश्यन उजे थाई ये तम्मे आया जीवतू करी दिदू इतले विशेश तो बदू गणू बदू केवायू अने गणू बदू आमे पाचू जीवित करीू अने इस खास तो आद दने शे विश्यन बढ़े जायरात करी, ए अमारे माते बहुँज मोटी बात छे, अमे धन्य बनी गया, आमारो आम बदू सार्थक थाई गयू, अही अने फरी-फरी इंदू लाल गांजी ना परा परिवार वती, एमना चाहको वती, हुम अमारी प्रसंता व्यक्त करूचू, धनिय तानू बहुचू अने सब नो आभार मानूचू, आभार अभर मेहरी काविन, अध्यक्ष्री ये जे वात करी के समग्र एंद साहित्यांगे नू एक पुस्तक प्रकट अकादमे कर्शे, ते खुब आनन नी वाच्छे, हमला जरे नमरतावे ने पहलू काविय नू घान करूँ तारे प्रेक्षक गुरूमा धीक भाय के के आ अंतो मेधीतो वावी मालवे, ए मुण लोकगीत छे, ओगनी सो पतीसमा रडियाडी रात जवेचे मेगाणी नी प्रथम अवरुत्ति मा, मेगाणी जीए मानेती नी आँख, ए शिर्षक एठोल आ लोकगीत प्रकट करेलू छे, रडियाडी रात नो समग्र संपूट ए अक वधा कवियो आवी रिते, ए लोकगीत होए, बिजा गीतो होए, ते एननी साथे रही ने, पछी आखी कवीता ए फोतानी रिते करता हाता, इवी रिते मेधी ते वावी मालवी, ए कवीता इंदुला लियागनी के मुख्डू और एनना पचे नुस्टांजा, ए ए एज इट सुम्भी ना रंगमा, एमनी पोतानी कवीती मा, कवीता जेके करता हाता, और एमा उपन नहोद पन मुख्ता हाता, के मैं नाना लालनी आ पंक्ती, प्रथम पंक्ती नाना लालनी छे, ए वी रिते जो हुए, आ समय मा फरी थी आवी रिते समग्र साहित येनू पुस्तक आ छे, तो आजना युवानो ना अवतिकालना युवानो एक कोई द्विधा अनुभवे नई, आप सवनोखमकुबाभार, एक अगत्यनी जहेरात ए छे, के भार अकादमी ना सिष्ट सहिते ना पुस्तको उपलब्द छे, आ कारेक्रम ना निमीते 50 टका वडतर थी ए पु आत्मा ओरिटोरियम माँ छे, जन्या माटे आप सव अत्यार्थी आमंत्री छो, एटले चा कोफे नुभवस्ता शे, एनन निया याप्षो, आप सवनो पुन आभार